ओम स्री गनेश आयनम दोस्तू एश्ट्रू समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 11 अप्रेल सौंबार के राशी फल के बारे में की हाँ दिन मिथुन राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिभी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंस सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मिथुन रासी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आप लोग बहुत ही अधिक संतुलित प्रवर्ति के होते हैं आप अपने समाजिक संबंदों को आज और अधिक मजबूत करेंगे धर्मिक कारों में आज आपका अधिक समय व्यातित होगा घर में किसी के विवास संबंदित कोई योजना बन सकती है आज कोई रुकी हुई बड़ी पेमेंट मिलने से आर्थिक समस्याएं काफी हद तक हल हो जाएंगी तथा टैंसन भी दूर होगी घर के बुजुर्गों का आशिरवाद और सयोग आपकी परिस्तानियों में सायक सिद्ध होगा आपके व्यक्तित्व तथा आत्म विश्वास के समक्ष आपके विरोधी परस्त होंगे समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा आप समाज में सम्मानित महसूस करेंगे और इसकी बज़े से आप अपने कारों को भी बहतरीन तरीके से करने में समर्थ होंगे दोस्तो आज संतान को भी कोई महत्पपूर्ण और बड़ी उपलब्दी मिलने से घर में खुसी भरा माहूल रहेगा नजदी की रिष्टेदारों के साथ गेट टूगेदर का भी प्लान बन सकता है घर्चों की भी अधिकता का भी आज आपको दुख नहीं होगा यदि कोई कोट केस चल रहा है तो उस पर भी आज विचार विमर्ष हो सकता है जिससे की फैंसला आपके पक्ष में आ सके साथ ही किसी महत्पपूर्ण व्यक्ती का भी सेहोग आपके कारों को और अधिक शुगम बनाएगा पिछले कुछ समय की ठकान भरी दिन्चरिया से आज आपको राहत मिलेगी साथ ही समय नजदी की मित्रों के साथ मनोरंजन संबंदी आमोद प्रमोद में व्यतित होगा बच्चे की किलकारी से संबंदित कोई सुब सूचना आज आपको मिल सकती है जिससे घर परिवार में काफी खुसी बरा माहौल रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो आज किसी भी प्रकार की यात्रा से नुकसान होने की संभावना लग रही है इसलिए यात्रा को आज इस्थागित रखें आर्थिक समस्याओं को लेकर घर में कुछ तनाव भी आज रह सकता है आज दोस्तो और बेकार के कामों में अपना समय वर्थ ही व्यतित ना करें क्योंकि इनकी वज़े से आपके महत्पूर्ण कार रहें बीच में ही रह जाएंगे विध्यारती वर्ग को अपनी पढ़ाहिक के प्रती ज्यादा ध्यान देनी की आवशकता है आएके सादन भी आज आपके लिए सामाने ही रहेंगे इसलिए अपने खर्चों पर अंकुष लगा कर रखना आवशक है पैसे के मामलों में हात तंग रह सकता है परन्तो इस समय अपना दरश्टी कौन शकारात्मक बना कर रखना ही उचित है साथी साथ पडोसियों के साथ भी किसी बात को लेकर किसी भी प्रकार का कोई मतबेद आज हो सकता है पुलिस थाने जाने की भी नौबत आ सकती है इसलिए अपने आक्रोस पर कंटोर लखना जरूरी है कोई भी निर्णे दिल की अपेक्छा दिमाग से ले भावुकता में आकर आप अपना नुक्षान कर सकते हैं बच्चों की गती विदियों पर कड़ी नजर रखें उनके द्वारा किसी प्रकार का नुक्षान हो सकता है कोई भी बड़ा फैसला लेने से पहले किसी अनुबवी व्यक्ति की सला आप अवश चले जमीन जायदात से संबंदित कावजी कार्रवाही को बहुती अधिक ध्यान से करें किसी भी प्रकार की धोका दड़ी आपके साथ हो सकती है थोड़ा साफधान रहें दोस्तो बात कर लेते हैं जब की लव लाइफ के शिरेने वाली है दोस्तो घर के किसी भी मामलों को हल करने के लिए जीवन साती का आज आपको पूर्ण शयोग प्राप्थ होगा अपनी भावनाओं को सहयमित रखें पती-पत्नी के मदूर संबंद रहेंगे किसी बच्चे की नकारात्मक बात को लेकर कुछ तनाव रह सकता है पती-पत्नी में भावनात्मक संबंद मदूर रहेंगे परन्तु घर में जादा हस्त छेप करना ठीक नहीं ऑपके भावनाओं की काफी कदर करेंगे दोस्तो आज का दिन आपके प्रेयम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो इस दिन का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए दोस्तो बात कर लेते हैं जब का वैविशाई केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आर्थिक गती वीडियो में अभी कोई सुदार होने की संभावना नहीं है परंतु भमिश्य संबंदित योजनाओं के लिए अभी से ही मेहनत करना आवश्चक है नोकरी पेशा वेक्तियों के लिए आज प्रमोशन के योग बन रहे हैं साती सात कार छेत्र में आज मन कुछ विचलित होने की वज़े से ध्यान नहीं लग पाएगा तथा निर्णे लेने में भी कुछ एसहज महसूस करेंगे इसलिए कोई भी काम करने से पहले घर के वरिष्ट जनू की सला आप अवश चलें वेवसाइक परिस्तितियां अभी पूर्ववत ही रहेंगी परन्तों मार्केटिंग संबंदित कारों से आज कुछ फायदेवंद ओर्डर भी आपको मिल सकते हैं इसलिए पार्टियों के साथ आज संपर्क में रहें सरकारी सेवारत व्यक्तियों को काम की आज अधिक रहेंगी आज कारे छित्र में गतिविदियां बहतर रहेंगी आपकी अच्छी छवी की वज़े से मार्केट में आपको अच्छा ओर्डर मिलने की आज संभाव नहें इसलिए अपना पूरा ध्यान अपने कारे पर ही केंद्रित रखें नोकरी पेशा व्यक्तियों के लिए भी आज का दिन बहुती महत्पपुन रहेगा दोस्तो साती सात कोई भी निलने दिल की अपेक्छा आप दिमाख से लें भावुक्ता में आकर आप अपना नुक्सान कर सकते हैं बच्चों की गतिविदियों पर कड़ी नजर रखें उनके द्वारा किसी प्रकार का आज नहीं होगा और लोग उसका फायदा उठा लेंगे नौक्री पेसा वेक्टी भी अपनी फाइल और डोकुमेंट्स बहुती अधिक समाल कर रखें अन्यता आप परिसानी में बढ़ सकते हैं साफधान रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला ह दोस्तो अपने आप में आत्मभल की कमी आज आप महसूस करेंगे इसकी वजय से शारारिक कार्रे चंटाओं में भी कमी आएगी इसलिए आज आप अपने आपको बहुती अस्वस्त महसूस करेंगे इसके लिए आप अपनी दिन्चरिया को बहुती सयमित रखें इसके लिए आप रोजाना योग करें, वैयाम करें, स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाय क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदिशे निर्वत्र होने के बाद भगवान शिव का शक्कर मिले दूद से अभिशेक करें और साथी साथ अपनी मनो काम नए मांगें जादोस्तो ऐसा करने मात्र शेही भगवान भोलेनात बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशानियों कांत करेंगे और आपको सीगर ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और आपकी समस्त मनो काम नए भगवान भोलेनात अवश्य ही पून करेंगे दोस्तों आप इस प्रिकार इस उपाय को वश्य करें आपको वश्य ही विशे से लब प्राप्त होगा दोस्तों भगवान भोलेनात का सिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै भोलेनात अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद